Hi guys, welcome or welcome back to my channel and if you're new, please consider subscribing before you exit this video. That being said, let's just dive right into it. आज मैं 2010 में आई हुई sci fi mystery movie buried को एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। इसकी IMDb rating 7 out of 10 है और ये रॉटन टोमेटो पे 87 परसेंट फ्रेश है। मूवी की शुरुआत होती है ब्लैक स्क्रीन को दिखाते हुए और Paul नाम का एक आदमी को हमको सांस लेते हुए सुनाई देता है जो सांस लेने में स्ट्रगल कर रहा होता है। उसके बाद वो एक जिपो लाइटर को जलाता है और रियलाइज करता है कि वो ज़िंदा ही BURIED हो गया है एक लकड़ी के बने हुए कॉफिन के अंदर। वो डेस्परेट होकर हेल्प मांगने के लिए चिल्लाता है और कॉफिन को बैंग करता है, मगर उसका कोई फ़ायदा नहीं हो रहा होता। लकीली उसको एक नेल निकलता हुआ दिखाई देता है, जिसकी मदद से वो अपने आप को खोल पाता है। अचानक उसको एक फ़ोन वाइब्रेट होने की आवाज़ आती है उसके पैर के पास और वो तुरंत उसको उठाता है। फ़ोन की सेटिंग अरेबिक में होती है और उसकी मदद से वो फ़ोन करता है, मगर उसको नंबर नहीं याद आ रहा होता तो वो 911 पे कॉल लगाने का डिसाइड करता है और बोलता है कि वो एक ट्रक ड्राइवर है यूएस से, जो सीटीआर में काम करता है इराक में। वो ये भी बोलता है कि जब वो लोग कन्वॉय में थे बाकुबा में, तब कुछ लोग सामने आ गए थे और उन पे गोलियाँ चलाने लगे थे। अनफॉर्चुनेटली 911 सिर्फ़ मदद कर सकता है उन लोगों की जो लोग ओहायो में हैं, ना कि दूसरे कंट्रीज़ में। उसके बाद वो अपनी वाइफ लिंडा को कॉल करने की कोशिश करता है, मगर वो फ़ोन नहीं उठाती। वो उसके लिए मैसेज छोड़ता है अपने कंडीशन को लेके और अथॉरिटीज से मदद मांगने को बोलता है। बाद में वो एफबीआई को कॉल लगाता है शिकागो में। वो उसकी पूरी चीज़ को पूछते हैं कि वो वहाँ क्यों गड़ा हुआ है और कैसे। तब Paul सारी चीज़ की इवेंट को डिटेल में बताता है कि जब वो लोग फ़ूड सप्लाई कर रहे थे इराक में, तब बहुत सारे बच्चे अचानक से सामने आ गए थे और उन पे पत्थर फेंकने लगे थे। उसके बाद कुछ लोग घर के पीछे से आए और उन पे गोलियाँ चलाने लगे। वो बेहोश हो गया था पत्थर लगने की वजह से और जब उसको होश आया तो उसको मालूम चला कि वो कॉफिन में है। Paul को नहीं मालूम होता है कि वो एग्जैक्टली कहाँ पे BURIED है और वो एफबीआई को बोलता है कि वो उसके लोकेशन को जीपीएस के थ्रू ट्रैक करने की कोशिश करें, मगर तभी कॉल कट जाता है और सिग्नल नहीं आ रहा होता। वो सिग्नल ढूँढने लगता है अपनी कंपनी को कॉल लगाने के लिए जहाँ वो काम करता है, जिसका नाम सीआरटी होता है। उसका कॉल लगता है एलन नाम के एक आदमी को, जो कंपनी में एम्प्लॉयर होता है, मगर जब वो अपना नाम बता रहा होता है तब फ़ोन दोबारा से कट जाता है। जल्दी ही उसको उसके किडनैपर का कॉल आता है, जिसका नाम जबेर होता है और वो फाइव मिलियन डॉलर रैंसम में माँगता है रात के नौ बजे से पहले, नहीं तो Paul वहीं पे गड़ा रहेगा। वो मदद के लिए अपनी वाइफ के दोस्त डोना को कॉल करता है, जो उसको स्टेट डिपार्टमेंट का फ़ोन नंबर देती है। उस नंबर पे कॉल करने के बाद उसकी बात रुबेका से होती है, जो उसकी मदद नहीं कर सकती गवर्नमेंट पॉलिसी की वजह से, जिसमें टेररिस्ट से नेगोशिएट करना मना होता है। उसको डैन ब्रेनन नाम के आदमी का नंबर दिया जाता है, जो हेड होता है हॉस्टेज वर्किंग ग्रुप का, जिसको Paul बोलता है कि वो लोग उसको ढूँढने का काम कर रहे हैं ऑलरेडी और वो उसके फ़ोन की बैटरी को बचाए। बात के बीच में जबीर का दोबारा से कॉल आने लगता है और वो बोलता है कि उसके पास दो घंटे और चार मिनट ही बचे हुए हैं और Paul को एक वीडियो बनाने को बोलता है, जिसमें वो उसको बताता है कि वो बोले कि वो किडनैप हो चुका है, जो बाद में इस्तेमाल करा जाएगा यूएस गवर्नमेंट पे प्रेशर बनाने के लिए रैंसम के पैसे में निकलवाने को। Paul उसको बताता है कि कोई भी ट्रक ड्राइवर के लिए उतना रैंसम के पैसे नहीं देगा, तो जबीर रैंसम के पैसे कम कर देता है वन मिलियन डॉलर पे। उसको एक स्क्रिप्ट मिलता है जिसमें से उसको पढ़ना होता है उसको उसके साथ ही रखा हुआ ठीक से काम नहीं करने वाला फ्लैश लाइट, एक ग्लो स्टिक, फ्लास्क में अल्कोहल और एक पॉकेट नाइफ भी मिलता है। ब्रेनन पॉल को बोलता है कि वो वीडियो नहीं बनाए जो जबेर ने उसको बनाने को बोला था, क्योंकि अगर वीडियो फैल जाता है तो सिचुएशन और ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। ब्रेनर उसको शांत करते हुए बोलता है कि मार्क नाम का एक आदमी रेस्क्यू करा गया था ऐसी सिमिलर सिचुएशन से तीन हफ्ते पहले और अभी वो अपने घर पे है सेफ अपने फैमिली के साथ। वो मार्क वाइट का भी कॉफिन में नाम लिख लेता है अपने आप को थोड़ा सा होप देने के लिए। पॉल फ्रस्ट्रेट हो जाता है जब जबीर उसको फिर से कॉल करता है और उसको वीडियो बनाने के लिए फोर्स करता है, मगर वो ऐसा करने के लिए मना कर देता है। एंड में वो अपनी माँ को कॉल लगाता है जो नर्सिंग होम में होती है उनको बाय बोलने के लिए, और उसकी माँ को बेरली ही कुछ भी याद रहता है क्योंकि उनको बहुत सीवियर तरह से डिमेंशिया होता है। पॉल दोबारा इरिटेट हो जाता है जब जबेर उसको डिमांड वाली वीडियो बनाने को दोबारा से बोलता है और इस बार उसके कलीग की वो फोटो भेजता है जिसका नाम पेमेला होता है, जो गैग्ड होती है और गन पॉइंट पे। वो वीडियो बना देता है स्क्रिप्ट को पढ़ के और उसकी किस्मत खराब और ज्यादा तब होने लगती है जब एक सांप अचानक से एक छेद में से कॉफिन के अंदर आ जाता है, मगर वो उसको किसी तरह से भगा पाता है अल्कोहल से आग लगा के। वो फोन के लैंग्वेज को इंग्लिश में बदलता है और उसको फोन का नंबर मिलता है जो वो अपनी वाइफ को वॉइस मेल के थ्रू बताता है। कुछ समय बाद जबीर पॉल को पैमेला के एग्जीक्यूशन की वीडियो भेजता है, इवन दो उसने उसके कहने पे वीडियो बना दिया था और तब भी उसने पैमेला को जान से मार डाला था। वो हताश होकर ब्रेनर को कॉल लगाता है जो उससे अपसेट होता है क्योंकि उसने वीडियो बनाने के लिए उसको मना करा था और अब फिलहाल वो सारी वीडियो सारे मेजर न्यूज चैनल्स और यूट्यूब पे चल रही है। कुछ ही समय बाद दूर एक एक्सप्लोजन की आवाज आती है जिसकी वजह से वो एरिया पूरा शेक हो जाता है और जो कॉफिन होता है वो डैमेज हो जाता है। उसके डैमेज होने की वजह से सैंड अंदर भरने लगता है। वो क्रैक को कपड़े से बंद करता है और एलन का अचानक से फोन आता है जो उसको किसी से भी बात करने को मना करता है जिससे सिचुएशन सारी कंटेन रहे। वो उसके बाद कॉल को रिकॉर्ड करने लगता है और बोलता है कि उसको उसके जॉब से निकाल दिया गया था उसी दिन पहले, जो काफी कन्वीनियंटली उसको उसके कैप्चर के पहले का समय था, क्योंकि अब एलिजिडली वो प्रोहिबिटेड रिलेशनशिप में था पैमेला के साथ और इसी की वजह से उसकी कंपनी ने ना उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ली थी किडनैपिंग की और ना ही उसको या उसके फैमिली को कोई भी तरह का पेंशन मिलेगा। ब्रेनर उसको कॉल करके बताता है कि जो एक्सप्लोजन हुआ जिसकी वजह से उसका कॉफिन डैमेज हुआ था वो असल में एफ सिक्सटीन बॉम्बिंग था और शायद इसकी वजह से उसके किडनैपर्स मारे गए हैं। पॉल अपना होप को एकदम लूज कर रहा होता है और वो अपना लास्ट वीडियो फॉर्म में टेस्टामेंट बनाता है अपनी वाइफ के लिए, अपने पर्सनल सेविंग्स को वो उसके लिए छोड़ता है और अपने कपड़े अपने बेटे के लिए। कुछ टाइम बाद जबीर का कॉल आता है और वो उसको वीडियो रिकॉर्डिंग मांगता है जिसमें वो अपने फिंगर्स को कट करता हुआ दिखाए और उसको धमकाता है कि वो अगर ऐसा नहीं करेगा तो वो उसको उसके घर का एड्रेस भी बताता है कि वो उसके फैमिली को हार्म करेगा। वो उसके डिमांड को मान जाता है और अपनी छोटी उंगली को काट देता है। उस वीडियो को बनाने के कुछ समय के बाद उसका फोन बजता है और उसको खोदने की आवाजें आती हैं, साथ में ही लोगों की डिस्टॉर्टेड आवाजें भी उसको सुनाई देती हैं। आवाजें और क्लियर होती हैं और बोलती हैं कि कॉफिन को खोला जाए और फिर कॉफिन खुलता है। अचानक से ये ऑब्वियस हो जाता है कि वो हैलुसिनेट कर रहा होता है इस चीज को। ब्रेनन उसको कॉल करके बताता है कि इंसर्जेंट ने उसको बताया है कि कहाँ पे वो आदमी मिलेगा जिसको जिंदा गाड़ा गया था और ये भी कि वो लोग उसको बचाने के लिए निकल रहे हैं। इसके बाद उसको रोते हुए लिंडा का फोन आता है और।
और वो उसको बोलता है कि वो ठीक रहेगा। सैंड अब खतरनाक लेवल से भर रहा होता है कॉफिन के अंदर और पॉल के पास कुछ ही सेकंड्स बचे हुए होते हैं जीने के लिए कि तभी ब्रेनर का फोन आता है और वो लोग बरियल साइट पे आ गए होते हैं। फोन के थ्रू उसको खोदने की आवाजें आती हैं, मगर पॉल को अपने अराउंड खोदने की आवाजें नहीं आ रही होती। टीम कॉफिन को खोद के निकालती है और खोलते ही मालूम चलता है कि वो एक्चुअली में मार्क वाइट की कॉफिन है, जिसके बारे में ब्रेनर ने उसको बताया था पहले। पॉल को मालूम होता है कि वो बचने नहीं वाला है और वो अपने आप को शांत करता है और अपनी किस्मत को एक्सेप्ट कर लेता है। मूवी खत्म होती है ब्रेनर को अपोलोजाइज करते हुए पॉल को जैसे जैसे सैंड कॉफिन में भरता है और वो सफोकेट हो जाता है और फिर लाइट बंद हो जाती है। अगर आपको इस मूवी की एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो then do like the video, subscribe to my channel. Thanks for watching, bye.